प्लीज सब्सक्राइब करें मेरे चैनल Maruti sanjeevani को और दबाएं बेल के निशान को मेरे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे इस YouTube channel Maruti sanjeevani में। दोस्तों, शायद आज से पहले भी आपने इंटरनेट या YouTube पर ऐसे वीडियो देखे होंगे जिनमें बताया जाता है कि प्याज का रस सिर पर नए बाल उगाने या फिर बालों को झड़ने से रोकने में हमारी मदद करता है। और अगर आप भी प्याज के रस का इस्तेमाल अपने सिर पर करने का सोच रहे हैं या फिर आप इसका इस्तेमाल कर चुके हैं पर फिर भी आपको इसके रिजल्ट्स नहीं मिले, तो इसके पीछे क्या कारण है? और अगर प्याज का रस सिर पर लगाने से कुछ लोगों को सच में इसका फायदा हुआ है तो इसके पीछे क्या कारण है और उन्होंने इसे कितनी देर तक लगाया है जिससे उन्हें फायदा हुआ है और इसे लगाने से क्या कुछ साइड इफेक्ट भी होते हैं, तो आज के इस वीडियो में मैं यही सब बातें आपको बताने वाला हूं। दोस्तों, जैसा कि हम सब जानते हैं कि हमारे बाल प्रोटीन से बने होते हैं जो कि हमारे बालों के हेयर फॉलिकल्स में मौजूद होते हैं और जैसे जैसे हमारे बालों के हेयर फॉलिकल्स के जो सेल होते हैं वो मैच्योर होते हैं या ग्रो करने लगते हैं, तो उसी के साथ साथ इनमें एक प्रोटीन उत्पन्न होता है जिसका नाम है कैरेटीन। और दोस्तों, यही कैरेटीन हमारे बालों की मजबूती के लिए बहुत ही जरूरी होता है और यह कैरेटीन बनता है सल्फर नाम के प्रोटीन से। और दोस्तों, वैज्ञानिकों की एक रिसर्च यानी शोध में पाया गया है कि 95% लोगों के बालों के झड़ने और गंजापन का कारण सल्फर नाम का यही प्रोटीन होता है, जिसकी कमी की वजह से बाल झड़ने लगते हैं और गंजापन दिखना शुरू हो जाता है। तो दोस्तों, यहां बात आती है प्याज की, क्योंकि दोस्तों प्याज में पाया जाने वाला सल्फर हमारे बालों में आई सल्फर की कमी को पूरा करता है, क्योंकि दोस्तों प्याज में सल्फर बहुत अधिक मात्रा में पाया जाता है। पर इसका इस्तेमाल कैसे करना है इसी बात की सही जानकारी ना होने के कारण हमें इसका फायदा नहीं मिल पाता। इसलिए दोस्तों, इसके इस्तेमाल से पहले यह जानना बहुत जरूरी है कि हमें इसका इस्तेमाल कैसे करना है, कब करना है और कितनी देर तक करना है। दोस्तों, जब भी हम मार्केट से प्याज खरीदने लगते हैं तो हमें इस तरह का प्याज देखने को ज्यादा मिलता है, क्योंकि इसमें कड़वापन कम होता है और यह खाने में ज्यादा स्वादिष्ट होता है, इसलिए इसका इस्तेमाल सब्जी बनाने और सलाद में ज्यादा किया जाता है। लेकिन दोस्तों, इस प्याज के रस का इस्तेमाल हमें अपने सिर के बालों पर नहीं करना है। जी हाँ दोस्तों, बिल्कुल ठीक सुना आपने। इसलिए दोस्तों, जब भी आप बाजार से प्याज खरीदने जाते हो तो अगर आप ध्यान दोगे तो आपको इस प्याज के साथ साथ आपको कुछ इस तरह से दिखने वाला प्याज भी नजर आएगा, जिसे येलो प्याज के नाम से भी जाना जाता है। और दोस्तों, इस प्याज का इस्तेमाल सलाद में बहुत कम किया जाता है। और साथ ही साथ जब भी आप इस प्याज से सब्जी बनाते हैं तो इसे काटते वक्त आंखों में बहुत ज्यादा पानी निकलता है, जिसका कारण होता है इस प्याज में बहुत अधिक मात्रा में पाया जाने वाला सल्फर। तो दोस्तों, अगर आप इस प्याज का रस अपने सिर की जड़ों पर लगाते हैं तो आपको बहुत जल्दी ही इसका फायदा मिलेगा।
इस प्याज को काटकर मिक्सी यानी मिक्सर में डालकर इसका एक पेस्ट बना लें और फिर इस पेस्ट को किसी भी सूती कपड़े में डालकर निचोड़कर इसका रस निकाल लें। अब इसे अपने बालों की जड़ों में लगाकर लगभग 1 घंटे तक सूखने दें। इसके बाद किसी भी बेबी शैम्पू की मदद से अपने बालों को अच्छी तरह से धो लें। ऐसा आपको हफ्ते में 2 बार ही करना है, इससे ज्यादा नहीं करना है। ऐसा करने से आपके झड़ चुके बालों के रोम छिद्र खुल जाएंगे और बालों की रीग्रोथ होना शुरू हो जाएगी। और दोस्तों इसका इस्तेमाल करते हुए थोड़ी पेशेंस रखें, क्योंकि जिन लोगों को इससे फायदा हुआ है उन्होंने 3 से 4 महीने तक लगातार इसका इस्तेमाल किया है। तो दोस्तों अगर आप ऐसे और भी नए नए वीडियोस देखना चाहते हैं तो आज ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल के निशान को भी जरूर दबा दें और वीडियो को लाइक करना मत भूलें। धन्यवाद दोस्तों।